तो guys welcome to our channel grow with Ashish. तो चलिए आज हम बात करते हैं coindcx के sign up और kyc और कैसे इसमें bank account ऐड कर सकते हैं। वीडियो में जानने के लिए बने रहें लास्ट तक। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके sign up के बारे में। सबसे पहले हम sign up की अगर बात करें तो आपको यहाँ पे फर्स्ट नेम यहाँ पे लिखना पड़ेगा सबसे पहले। उसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट में नेम डालना पड़ेगा अकॉर्डिंग योर पैन कार्ड। अपने पैन कार्ड के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे ये सारी डिटेल भरनी पड़ेगी। और यहाँ पे आपको ईमेल और पासवर्ड, पासवर्ड याद रखें फ्रेंड्स, आपको पासवर्ड जो वो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है, कोई भी, जैसे कोई कैपिटल लेटर हो, फिर स्मॉल लेटर, फिर कोई ऐसी डिजिट हो यानी न्यूमेरिक, तो आप जानते ही हैं, आपने भी ऐसे पहले पासवर्ड बनाए होंगे। तो इसके बाद अगर हम रजिस्टर पे क्लिक करते हैं, रजिस्टर करने के बाद हम पहुंच जाते हैं इसके दूसरे पेज के ऊपर। इस पेज के ऊपर आपके ईमेल पर और आपके फ़ोन नंबर पर ये दोनों जगह ओटीपी भेजे गए। आपको यहाँ पे ओटीपी भेजने के बाद आपको यहाँ पे जो ओटीपी आएगा वो यहाँ पे आप लिख देंगे। उसके देन आप वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपको ये रहा वेरीफाई, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप इसके नेक्स्ट पेज पर पहुँच जाएंगे। नेक्स्ट पेज आपको दिखाएगा कि complete your verification, bank detail, deposit INR to the wallet, complete your first trade. ये चारों ऑप्शन आप यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन मैं चाहूँगा आप ये चारों चीज़ें अपने कहाँ पे जाके करें, एप्लीकेशन में जाके करें। तो जब आप ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे coindcx गो के नाम से, तो तब आपको ऐसा कुछ वहाँ पे इंटरफेस दिखाई देगा। तो आप लॉगिन के सेक्शन में जाएंगे। लॉगिन के सेक्शन में जाने के बाद आपको अपनी ईमेल आईडी, वही जो हमने पहले sign up के टाइम पे इसमें लगाई थी, उसके बाद यहाँ पे आप अपना पासवर्ड लगाएंगे। पासवर्ड लगाने के बाद जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करते हैं, लॉगिन पे क्लिक करने के बाद में आपको यो, आपको ये इस इंटरफेस ऐसा कुछ दिखाएगा इंटरफेस। तो आपको यहाँ पे जाके आपको इसमें अकाउंट सेक्शन पे यहाँ पे ओके करना है। लास्ट में नीचे अकाउंट सेक्शन आएगा आपका, इस पे क्लिक करने के बाद आपको ये सारी चीज़ें आएंगी। यहाँ पे आप kyc वाले, kyc वाले जो यहाँ पे कॉलम है इसमें आप जाएंगे, kyc वेरिफिकेशन। जैसे ही आप kyc वेरिफिकेशन के लिए जाते हैं तो सबसे पहले ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देगा कि आपके पास आधार कार्ड और पासपोर्ट में से कोई भी एक और पैन कार्ड होना ज़रूरी है, तभी आप इसकी kyc कर पाएंगे। तो बात करें इसके अगले पॉइंट के बारे में, तो इसके बाद आपको अपनी सेल्फी लेनी पड़ेगी। सेल्फी में इन्होंने क्या है, look straight and make sure your eyes are clearly visible. आपकी जो आंखें वो क्लियरली विजिबल होनी चाहिए, ग्लासेस वगैरह या ऐसी कोई चीज़ें आपके पहनकर फ़ोटो ना क्लिक करें। तो बात करते हैं अगले, इसके बाद हमारा क्या स्टेप होगा। इसके बाद जो ये आपको KYC के लिए मांगेगा फ्रंट ऑफ your card. अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप यहाँ पे अपने आधार कार्ड की फ्रंट फ़ोटो खींच के इन्हें make it visible, make it visible पे आप क्लिक करके दे सकते हैं। इसके बाद ये बैक ऑफ आधार कार्ड यानी आधार कार्ड का बैक पेज की यहाँ पे फ़ोटो खींचेगा। उसके बाद आपको ये सबमिट कर देना है मेक it visible पे। इसके बाद अगर बात करें तो ये पैन कार्ड के फ्रंट की यहाँ पे आपको फ़ोटो मांगेगा। ठीक है गाइस, तो इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होता है आज देख लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ आएगा कि your KYC is submitted. तो ये यहाँ पे 24 घंटे का टाइम यहाँ पे दे के रखते हैं कि आपको 24 घंटे में आपकी जो वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो जाएगी। लेकिन 24 घंटे अगर आपके डॉक्यूमेंट कंप्लीट हैं तो आपकी वेरिफिकेशन में लगभग 10 से 15 मिनट में यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगी। तो बात करते हैं इसके अकाउंट डिटेल के बाद। जब आपका वेरिफिकेशन यानी KYC वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आप यहाँ पे आ सकते हैं अकाउंट डिटेल के सेक्शन पे। जब आपके यहाँ पे देखिए ग्रीन लाइट यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे आप अकाउंट डिटेल में आप डालेंगे तो अकाउंट डिटेल डालने के बाद में आपको यहाँ पे आपकी अकाउंट डिटेल जो वो आपको शो करा देगा। तो ये पूरा प्रोसेस था KYC करने का गाइस। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें हमारे चैनल growwithashish को। Thank you for watching this video. Thank you guys. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।